हेलो एवरीवन, देखिए exercise 6.2 question number 2 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ हम समझने वाले हैं। तो क्वेश्चन क्या है हमारा, पहले वो पढ़ लेते हैं। Write a Pythagorean triplets whose one member is 6। तो इस क्वेश्चन में एक मेंबर दे रखा है Pythagorean triplets. तो देखिए ट्रिपलेट्स का मतलब है तीन, तो Pythagorean triplets तीन होते हैं, ठीक है। तो Pythagorean triplet तीन है जिसमें एक मेंबर है, यहाँ पर दे रखा है 6। तो देखिए सबसे पहले हम समझेंगे कि Pythagorean triplets आखिरकार होता क्या है। तो देखो सबसे पहले तो मैं जो तीन मेंबर है ना उनके नाम लिख देता हूँ, फिर मैं आपको समझाता हूँ। तो Pythagorean triplets देखो तीन होते हैं, एक होता है टू एम, एक होता है एम स्क्वायर माइनस वन और तीसरा यानी लास्ट होता है हमारा एम स्क्वायर प्लस वन। बहुत सारे बच्चों को ये पता ही नहीं होता कि Pythagorean triplets होता क्या है। देखो जैसे आपने प्रीवियस क्लास में पाइथागोरस थ्योरम पढ़ी होगी, तो पाइथागोरस थ्योरम से ही Pythagorean triplets बनते हैं। कैसे? देखो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल मैंने बना दिया, ये एंगल 90 डिग्री, देखो ये ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। तो ये जो तीन जो साइड होंगी, ये तीन साइड पाइथागोरस थ्योरम को फॉलो करेंगी। और पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है, ए सी का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ये A B B C A B, आप इसकी जगह कुछ दूसरी साइड का नाम भी ले सकते थे। मैंने यहाँ पे ए बी सी दिया है, आप यहाँ कुछ और नाम भी ले सकते थे। और ये इसका मतलब क्या है, जो हाइपोटेन्यूज जो होती है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ठीक है। मैंने ये चीज यहाँ लिखी है। तो ये जो तीन जो साइड आएंगी, ये तीन साइड ही Pythagorean triplets हैं। अगर यहाँ पे कोई एक मैं साइड मान लेता हूँ, सपोज मैं ए बी को ले लेता हूँ 3, अगर मैं ये ए बी ले लेता हूँ 3 और बी सी ले लेता हूँ 4, तो तीसरी साइड जो आएगी ए सी वो इन दोनों से बड़ी साइड होगी, क्योंकि हाइपोटेन्यूज एक राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी होती है। तो देख लेते हैं जरा पाइथागोरस थ्योरम लगाकर ए सी की वैल्यू कितनी आती है। तो देखो A C square equal to A B कितना 3, और स्क्वायर है तो 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, ठीक है। आप कहेंगे ये तो हमें आता है, तो देखो ये आता है आपको, अच्छी बात है। मैं आपको इसी के माध्यम से बताना चाहूंगा कि Pythagorean triplets होता क्या है। देखो 3 का स्क्वायर आ गया 9, 4 का स्क्वायर आ गया 16, ए सी का स्क्वायर आ गया कितना 9 प्लस 16 यानी 25। अब यहाँ पे जो ए सी की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी, ए सी स्क्वायर जरूर 25 है, तो कोई ऐसा नंबर बताइए जिस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करने पर 25 आए, यानी वो नंबर आएगा 5, ठीक है। नेक्स्ट एक्सरसाइज में हम पढ़ेंगे कि इसका रूट कैसे निकालते हैं। अगर एक तरफ से हम स्क्वायर हटाते हैं तो दूसरी तरफ क्या लगाए थे, रूट लगा देते हैं। तो ए सी की वैल्यू क्या आएगी, रूट 25, और इसकी वैल्यू जो आएगी वो आएगी हमारे पास 5। हालांकि आप हायर क्लासेस में 5 को प्लस माइनस 5 लिखेंगे, क्योंकि प्लस फाइव का भी स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आएगा, माइनस फाइव का भी स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आएगा, ठीक है। तो ए सी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, पाँच। अब आप देखिए जैसे मैं बता रहा था Pythagorean triplets, तो ये तीन चार पाँच या फिर थ्री फोर फाइव, ये इस राइट एंगल ट्रायंगल की तीनों साइड बन गई। तो यहाँ पे जो तीन चार पाँच ये यहाँ पर क्या है, ये ही Pythagorean triplets हैं, थ्री फोर एंड फाइव, ये यहाँ पर क्या है, ये Pythagorean triplets हैं, ठीक है। अब आपको समझ में आया कि Pythagorean triplets क्या होती है। तो Pythagorean triplets, अब यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग Pythagorean triplets पता करने जिसका एक मेंबर है सिक्स, एक मेंबर सिक्स है, यानी इन तीनों साइड में से कोई एक मेंबर दे दिया इतना, बाकी के दो मेंबर और हमें पता करने हैं, ठीक है। तो चलो अब निकालते हैं, ठीक है। ये तो था इसके पीछे का बेसिक कॉन्सेप्ट की Pythagorean triplets आखिरकार होते क्या हैं। अब निकालते कैसे हैं, तो देखिए ये डायरेक्ट एक कॉन्सेप्ट है कि हम Pythagorean triplets निकालने के लिए ये तीन हमारे पास हैं, इनमें वैल्यू पुट करते हैं। और वैल्यू किसकी पुट करते हैं, वैल्यू हम पुट करते हैं एम की। अब एम कैसे निकालें, तो एम निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनमें से कोई जो हमें आसान लगता है, जैसे टू एम आसान है तो इसको हम सिक्स मान लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में दे रखा है हुज वन मेंबर इज, यानी Pythagorean triplet जो तीन जो साइड थी ना, इसमें से एक साइड दे दी हमारी सिक्स, तो एक को मान लेते हैं, यानी हमने मान लिया two m equal to six ले लिया, two m equal to six, यहाँ से एम की वैल्यू निकालना आसान है, टू के साथ एम मल्टीप्लाई में, दोनों आपस में मल्टीप्लाई में, तो टू दूसरी तरफ डिवाइड में चला जाएगा, सिक्स अपॉन टू, तो टू वन जा टू, टू थ्री या सिक्स। यहाँ से एम की वैल्यू कितनी आ गई, एम की वैल्यू आ गई थ्री। ध्यान रखिए ये Pythagorean triplet नहीं है, Pythagorean triplet हमारा टू एम था, यानी कि एक तो हमारा सिक्स था ही, बाकी इन दोनों में हम यहाँ एम की वैल्यू पुट करने वाले हैं। तो देखो सेकंड कितना आ जाएगा, second Pythagorean triplet, therefore m square minus one कितना आएगा, देखो एम की वैल्यू कितनी है थ्री हमने निकाली, तो यहाँ पुट कर देते हैं, यानी थ्री का स्क्वायर माइनस वन, थ्री का स्क्वायर कितना आएगा नाइन, थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का स्क्वायर का मतलब थ्री इंटू थ्री, स्क्वायर का मतलब उसी नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करना है, थ्री का स्क्वायर नाइन यानी नाइन माइनस वन, तो कितना आ गया एट, ठीक है। एम स्क्वायर माइनस वन की वैल्यू कितनी आ जाती है यहाँ पर एट। तो एक तो Pythagorean triplets हमारा ये आ गया, एक हमें दे रखा था कितना सिक्स। अब तीसरा निकाल लेते हैं, देखो कितना आता है। तीसरा था हमारा एम स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। ये आपको याद रखने पड़ेंगे कि तीन Pythagorean triplets ये होते हैं। अब यहाँ पे एम स्क्वायर प्लस वन है, यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, देखो पुट करते हैं तो एम की वैल्यू कितनी आई, एम की वैल्यू आ गई थी थ्री, यहाँ पुट कर देते हैं थ्री का स्क्वायर प्लस वन, तो थ्री का स्क्वायर यानी थ्री इंटू थ्री कितना नाइन, नाइन प्लस वन कितनी आ गई टेन। तो जो तीसरा जो Pythagorean triplets आ गया कितना आ गया, वो आ गया हमारे पास टेन, ठीक है। तो हमने ये ले लिया।
अब हम यहाँ पे लिख देंगे therefore three Pythagorean triplets are कौन कौन से, एक तो जो क्वेश्चन में दे रखा था यानी सिक्स कॉमा, दूसरा हमने एम स्क्वायर माइनस वन निकाला कितना एट, तीसरा टेन, तो एंड टेन। ठीक है, इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि जो दे रखा हो उसको इन तीनों का इक्वल मान लेते हैं, किसी का एक के, जनरली हम टू एम को मान लेते हैं क्योंकि इसी से निकालना एम आसान होता है। ठीक है, तो इस तरह से एक पार्ट हो गया हमारा। ओके, नेक्स्ट वीडियो हम दूसरे पार्ट भी बता देंगे। Thank you.